नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देश्मुक नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चेठा में आप सभी का स्वागत है कच्चा चेठा की शुरुआत आज की सबसे बड़ी खबर से दक्षन अफ्रीका ने इस्रेल से अपने राजदूत और बाखी राजनएकों को वापस बुला लिया इस्रेल और गाजा के बीच महायुद को अब एक महीना पूरा हो गया और गाजा से अब देट यह है कि इस्रेल की सेना अब इतनी अंदर घुज गई कि उसने गाजा पटी को दो हिस्सों में काट डाला सवाल यह है कि अब हमास आगे करेगा तो क्या कुछ करेगा इस्रेल और हमास का युद्ध जंग का एक महीना पूरा हुआ और इस एक महीने में इतना खुन खराबा हुआ कि दोनों तरफ मिलाकर बारह हजार लाशेंगे चुकी है अब इस्रेल का ऐसा हमला कि घाजा को काट दिया हाव और हमास का किस्सा हंड्रेड पॉसेंच साव यही इस्रेल का मकसद है यही इस्रेल का इरादा है इस्रेल का ग्राउंड ओपरेशन बता रहा है कि अब उसने घाजा को दो हिस्सों में बाट दिया है या कहें कि घाजा को दो हिस्सों में काट दिया है एक तरफ उत्तरी घाजा जिसको चारों तरफ से इस्रेल की सेना ने घेट लिया है अंदर बहुत खतरनाक युद्ध जारी है तो दूसरी तरफ दक्षणी गाजा इसरेल की कोशिश है कि उत्तरी गाजा में हमास के पूरे कैडर को खत्म कर दिया जाए लेकिन उत्तरी गाजा में इसरेल की जमीनी का रिवाई उस जगह से बहुत दूर नहीं जहां गाजा के सबसे बड़े अस्पताल भी हैं लेकिन इस सुवक्त इसरेल से पूरी दुनिया मांग कर रही है कि गाजा पर मंबारी को रोका जाए यानी सीज फायर हो एक महीने के युद्ध को लेकर इसरेल कहा पास हुआ है? कहा फेल हुआ है? साथ अक्टूबर को हुए हमले के बाद हमास के खिलाफ जहन में इसरेल के दो मकसद थे पहला हमास के पास से करीब ढ़ाई सो बंदकों को आजाद कराना जिसमें इसरेल अभी तक कामयाब नहीं हुआ है दूसरा इसरेल हमास को जड़ से खत्म करना चाहता है लेकिन अभी तक इसमें भी इसरेल फेल ही साबित हुआ है अमेरिका भले ही खुल कर इसरेल के हमलों का विरोध नहीं कर रहा है लेकिन हकीकत ये है कि वो भी सीज फायर चाहता है ऐसे में अब तक इसरेल को सिवाए हमास के कुछ कमांडरों के मारे जाने बंकर तबाह करने से और ज्यादा कुछ हासिल नहीं हुआ है उत्तरी घासा में इसरेल के टैंक घूम रहे है जरा सी हरकत पर बंबारी कर रहे है इसरेल अब पूरी तरह हमास को घेर कर मारना चाहता है इसरेल ने गाजा को कैसे दो हिस्सों में काट कर रख दिया है इसे समझना बहुत जरूरी है क्योंकि यही से इस युद्ध की अगली लड़ाई और आने वाला खत्रा पता चलेगा इसरेल ने ठाम ली है कि गाजा का नाम और निशान मिटा देगा गाजा के नक्षमें अगर आप देखेंगे तो उत्तरी इलाका ये गाजा है और यहाँ पर आप इसराईल देखेंगे उधर मेडिटेरियन सी है गाजा के उत्तरी इलाके में पूरी तरीके से सेना को तैनात कर दिया गया है वही दक्षमी इलाके में भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ भी सेना की तैनाती की गई है इस वक्त इसराइल में सेना मौजूद है उसने उत्तर शोर से आगे बढ़ते हुए कई किलोमेटर तक दक्षिन तक ऑपरेशन चलाया हुआ है यह उत्तर शोर आप देखेंगे और यहाँ पर दक्षिन चोर भी देखें और अगर आप देखें तो उत्तर का पूरा इलाका है वो पूरी तरीके इसे डक्षिन के इलाके से कट गया है और शायद इसी को लेकर जो इसराइल के सेना के पवर्वक्ता है उन्होंने साफ़ तो पर कह दिया था कि अब गाजा एक देश नहीं ना बलकि दो दो देशों में बढ़ चुका है वहीं इस्राइल की सेना ने दूसरा मोचा उत्री छोड से 10 किलोमेटर नीचे खोला है यह जगत जो आप देख रहे हैं और इसलिए हम कह रहे हैं कि उत्तरी छोड दक्षणी छोड है आपस में पूरी तरिके से कड़ चुके हैं बीच में इस्राइल की फोर्स यहां पर मौजूद है और यहां पर गाजा में तमाम लोग भी फसे हुए हैं यह जो इलाका आप भी फूजों ने गाजा को घेरा हुआ है यही पर गाजा के तीन बड़े अस्पताल है अल अस्पताल के बारे में आप जानते हैं कि यहां पर हमास के तमाम बंकर्स के होने का दावा किया जा रहा है और इस तमाम बंकर्स में कई आतंखवादी ऐसे हैं जो छिपे हो सकते हैं उनकी सेना को मदद में लाए जाने वाले जो तमाम अहतियार हैं वो भी यहां हो सकते हैं औ और अब इस्राइल की सेना यहां बहुत करीब पहुंच चुकी है. लेकिन इस्राइल का दावा है कि इन अस्पतालों में हमास के अड़े हैं. इसलिए वो आसपास हमास के अड़ों को टार्गेट कर रहा है. Here you can see the IDF soldiers exposing a tunnel opening. This is part of our operation, a ground operation that was conducted on the hospital then revealed a tunnel that was being used for terror infrastructures in the Qatari hospital. If it wasn't enough, this tunnel, if it wasn't enough that we expose the tunnel under the hospital, the terrorists also shoot at our soldiers from within the hospital. इन ही अस्पतालों के बीच इस्राइल बंबारी तेज हो गई है. इस्राइल अब इन अस्पतालों के आसपास लखातार बंबारी कर रहा है. ऐसे ही कई हमलों के बाद हमास ने भी जवावी का रिवाई की. और उत्तरी इस्रेयल में कई शहर उसके टार्गेट पर रहे हैं हमास के रोकेट को रोकने का दबाओ बहुत ज़ादा है और अब हेजबुला की तरफ से भी जो प्रेशर आया है उसे इस्रेयल का आईरन डूम भी नहीं जहेल पा रहा है इस वीडियो को देखिए जिसमें आईरन डूम से निकली मिसाइल फेल हो गई और लोट कर वापिस इस्रेयल में ही आगे रहे हैं आईरन डूम शौबी सो घंटे काम कर रहा है लेकिन ये भी एक मशीन है और मशीन भी ठक जाती है रोकेट हमलों के बीच इस्रेयल का दावा है कि गाजा के अस्पतालों के नीचे हमास के अड़े बने हुए हैं जहां हथियारों से लेकर फ्योल सब को छुपा कर रखा जाता है लेकिन इस्रेयल अभी तक कोई ठोस सबूत नहीं दे पाया है Hamas is hiding behind hospitals. Hamas is sickly exploiting hospitals to disguise its war machine. Our war is with Hamas, not with the civilians of Gaza. We will not accept Hamas cynical use of hospitals to hide their terror infrastructure. I want to repeat. Is